तो ये रहा वो एग्जाम्पल। यहाँ पे इन दोनों पॉइंट्स को मैंने इरेज नहीं किया कि आप लोग समझ सको, इसको लिख भी सकते हो अच्छे से, लिखा तो आपने होगा ही, मैं जान रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे ये मैंने रहने दिया और यहाँ पे है एग्जाम्पल। तो हम लोग यहाँ पे लाइन से रो में, एक रो है, ऐसे ऐसे करके रो में खड़ा कर दिया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ लोगों को खड़ा किया है, ठीक है। नौ लोगों में ये पहला लड़का को चुल मचता है, उसको शैतानी करने का मन करता है, शैतानी करने का मन करता है। शैतानी करने का अगर मन करेगा तो क्या होगा, उसको शैतानी करने का मन कर रहा है और वो सोचेगा कि हमको अगर लास्ट वाले बंदे को, लास्ट वाले इंसान को, या लास्ट वाले पर्सन को हमको गिराना है तो हम क्या करेंगे ना, वहाँ से उसको हिलना है। मैंने लिखवाया भी था कि पार्टिकल जब वाइब्रेट करता है कोई बॉडी तो बॉडी यहाँ एक प्लेस, एक प्लेस से दूसरे प्लेस चेंज नहीं करता है, मतलब प्लेस वो बॉडी चेंज नहीं करता है, बस अपने आप को मूव करता है, सिर्फ मूव करता है, एक जगह से मूव करता है अपने बॉडी को, ना कि अपने प्लेस को चेंज करता है। तो यहाँ पे अगर इसको चुल मचेगा कि हमको यहाँ पे इसको, इसको गिराना है, कुछ भी हो जाए इसको हमको गिरा के छोड़ना है, हम इसको गिरा ही देंगे चाहे जे हो जाए, ठीक। यहाँ पे तो इसको करेगा क्या, ये सोच के देखो और दिमाग लगाओ कैसे वो इसको गिरा सकता है। मैं बताऊं, एक सॉल्यूशन है कि वो कैसे गिराएगा। वो क्या करेगा, ये जो है इसको धक्का देगा। क्या करेगा, इसको धक्का देगा तो क्या होगा, ये धक्का दिया, ये ऐसे करके ऐसे लदेगा, ठीक, ये ऐसे करके ऐसे लदेगा तो उसके बगल वाले को धक्का लगेगा, ये इधर लदा तो इसको बगल वाले को धक्का लगेगा, फिर ये इसको धक्का लगा तो फिर इसको धक्का लगेगा, मतलब ये एक दूसरे पे गिरते जा रहे हैं, ये इस पे गिरा, ये इस पे गिरा, ये इस पे गिरा, ये इसके, ये इस पे गिरा, ऐसे करके गिरते गिरते ऐसे ऐसे गिरते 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 ये भी गिर गया, ठीक। क्या हुआ, इसका ख्वाहिश भी पूरा हो गया कि ये गिर जाए, मतलब इसको हमको डिस्टर्ब करना है तो क्या करेगा, इसको ढकेलेगा, ये इसको ढकेलेगा, ये इसको ढकेलेगा, ये इसको ढकेलेगा, ये इसको ढकेलेगा, ढकेलते ढकेलते ये गिर जाएगा, ठीक। समझ में आया? यही है, यही अगर हम पार्टिकल से इसका एग्जाम्पल लेके समझें तो क्या होगा, ये एक पहला पार्टिकल, मतलब यहाँ पे एक स्पीकर लगा हुआ है, यहाँ पे एक स्पीकर लगा हुआ है, ठीक, स्पीकर है, मान के चलो स्पीकर है, ड्राइंग अच्छा मेरा नहीं है, स्पीकर है, स्पीकर से यहाँ पे से Sound निकला, यहाँ पे है पार्टिकल, Sound ट्रेवल करते करते कहाँ जाएगा? सीधे जाएगा, मतलब Sound ट्रैवल करेगा, ठीक। तो यहाँ पे पार्टिकल होगा, ये पार्टिकल है जो इस पार्ट, यहाँ पे Sound गया, यहाँ पे Sound गया, तो यहाँ पर से इसको इस पार्टिकल पे ट्रांसफ़र करेगा, मतलब बम्प करेगा, इसको धकेलेगा, फिर ये इसको ढकेलेगा, ये इसको ढकेलेगा, इसको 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 करते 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 करते। लेकिन एक बात है यहाँ पे कि अगर यहाँ पे से Sound निकल रहा है, ये म्यूजिक प्लेयर से Sound निकल रहा है, तो यहाँ पे पहले वाले पे ज़्यादा असर होगा, मतलब Sound यहाँ पे इस पार्टिकल पे ज़्यादा सुनाई देगा। ये इसको अगर धकेलेगा तो इस पे थोड़ा ज़्यादा फोर्स लगेगा, ज़्यादा ताकत लगेगा, ये ज़्यादा गिरेगा। फिर ये इसको करेगा तो ये कम ताकत लगाएगा, फिर कम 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 कम, लेकिन यहाँ पे कम असर पड़ेगा, बहुत कम असर पड़ेगा, लेकिन असर ज़रूर पड़ेगा, Sound ज़रूर जाएगा। जैसे मैं यहाँ से बोलूँ और दूर तक वहाँ तक Sound जाएगा नहीं जाएगा, जाएगा लेकिन धीरे धीरे जाएगा। मतलब यहाँ से वहाँ ट्रेवल कर रहा है Sound, तो जाते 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 Sound का स्पीड, स्पीड नहीं, Sound का इंटेंसिटी कम हो जा रहा है, वो वॉल्यूम कम हो जा रहा है। तो यहाँ पे असर, यहाँ पे लास्ट में आते आते असर कम हो जाता है। ये रहा वो एग्जाम्पल, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, इसको तुम लोग डेली लाइफ से एग्जाम्पल लिया गया है, आप लोग इसको समझो और इस पॉइंट को नोट डाउन करो।